ताव समताने अपर में अत उतंग पद पाएं। वाहे गुरुजी का खालसा, वाहे गुरुजी की पते। परम सनमान योग, सतकार योग, गुरु की साजी और नवाजी होई गुरु का खास रूप गुरु खालसा, साथ संगत जी ओ, वड़ेयां पागावाले हो, संद्या समें दे सजे होई दवानना चहाजरियां परके जग्त गुरु दास पात शैंगें दी जाग दी जोत साथ गुरु, श्री गुरु गरंथ सहब जी महराज जी दे दर्शंददार परस रहे। दर्स परस की नो गुरु गरंथ महराज जूके पाप जनमांतर के पौन रूप तारते। श्री गुरु गरंथ सहब जी दे दर्शन परस ने नाल जनम जनमांतरां दे कीते हुए पाप पौन्ना मिच तबदील हो जन्दे हन। सत्गुरां दे दर्शन करके सत्गुरां दी रभी बानी दे शब्द कीर्थन रागी सिंगां दी रसनातों। आप जी ने अद्ब सतकार सहत सर्वन कीते हन। लड़ी वार चल रही गुरु नानक साब जी दी का था सर्वन करन लई। गुरु चर्णा वेच तातपर होके सावधान होके जड़ बैठे हो। मातां सुलखनी जी ने गुरु नानक पात्षा नु बेंती कीती महराज। तो अड़े सहब जादे हर परकारनल लायक हन। पर तुसी अपने पुत्रा नु छड़ के अपने दासवल वद रुख कर रहे हो। चर्चा चल रही है के तुसी अपनी जोत, अपनी कला, अपने दास बिदमान करनी। जगत गुरु पात्षा जी ने ओस वेले जवाब नी दिता। परमातां सुलखनी जी नु परगट करके वखाया के अपने सेवक नड़वद हित क्यों कर दे हा। एक बिल्ली मुर्दा चुई माराज जी दी तरमशाला चे दरवार चे सोटके डरके चली गई। पात्षा ने बाबा शिरी चांद जी फिर बाबा लखमी दास जी नु वारी वारी किया। के मुर्दा चुई ये थों चुख के बाहर सोटाओ दोनों से अब जादयाने निकार करदता। पाही लेना जी बलके इवल बचनी कीता हाले अद्दा बचन मुख बिच सी साथ बचन कहे के उठेते चुख के बाहर सोटाओ। माराज जी ने मातां सुलखनी जी नु आक्या सुलखनी जी निरंग कार दी दाता है। अकाल पुर्ख नु जेड़ा पावेगा उससे नु प्राप्त होनी है ता साड़े भी बास नहीं। एक दिन फिर साथ गुराने चोज कीता। एक कटवार साथ कुराने हाथ बेच से चंना माराज जी ने वगा के चिकड़ च सुड़ दैता। सह्भ जादेहा नु कहा। उनाने निकार कर दैता। साथ गुरु जी ने पाही लेना जी नो किया ते चाट जा के छाल मारी ते छना बार कड के तो के साथ गुरु सच्छा नो पेट कीता। यो कई चोज माराज जी ने परगट कीते वखाए रात नो चादरा तोनदा बचन केया। तावी पाही लेना जी ने साथ बचन के के चादरा तो उगे लेंदा पोधिया सरदरा तानो ता साथ गुरु सच्छे पात्षा जी माराज जी ने अख्या पुर्खा तेरे वरगट कोई नहीं। पाही लेना जी तुसी तान हो। ए बख्षश तान गुरु नानक साथ सचे पात्षा जी माराज जी ने पाही लेना जी नु किती है। आओ मन विर्तिया एकागर करके गरीबन वाज सत गुरु गुर्नानक पात्षा जी दिसाही सर्वन करिये गुरु चरना बे चापना त्यान जोड़ दे होया आखिये जी सात नाम सरीवाही गुरु साहिब जी सात नाम शरीवाही गुरु साहिब जी दोहरा कर जोड़े करतार को बंदन कर सिर नियाए माराज जी ने बचन कीता अख्या पुर्खा उस करतार नूँ हत जोड़ के उस करतार दे चरना मेंच सीसर वाह के बंदना करू तव समताने अपर में अत उतंग पद पाई ए पाई लेना जी तुसी ऐसी उच्छी पद भी नूँ प्राप्त करना है के तोड़ी समता तोड़ी बराबरी कोई दूजा नहीं कर सकदा तर्यों सीस लेर दे अनन्दा तर्यों सीस लेर दे अनन्दा पाई लेना जी नूँ करतार रूप नजर होंदे महराज जी ने आख्या करतार नू बंदना करो सीसन बाके ते पाई लेना जी ने गुर्णान कसाब दे चरना ते मथा ठेके आ पोरो कितक बितायो काला के से तरह कोज को समा कोज को देन होर बतीत हो गए आई लेना जी बड़े प्रेमनल साथ गुरां दे रास परे चरना नू सेव देहाना एक दिन बूडे के मने आई साथ गुरु जी दे दर कर दे अनेन सेवक ब्रह्म ग्यानी तान बाबा बुड़ा साब जी भी गुरु साब दी सेवा वेचे थे हाजर सान एक दिन बाबा बुड़ा साब जी दे मानबेचें फुरना आ गया हों पी सेव करों अधिकाई सेवा था मैं भी बहुत कर दा हां साथ गुरां दी अपना आप समर्पन करके सदा रहों आई सी अनुसारी और सत्गुरु जी दी आगया दे अनसारी होके रहिंदा हाँ, अदब किरपा लेने पर पहारी, पर फिर भी सत्गुरु सचे पात्षा जी माराज जी पाई लेना जी उत्ते विशेश किरपा कर दे हाँ, सुबावक जी में सूक्षम जा फुरना आजन्दा है, एदा बाबा बुड़ा साप जी दे मान जी सूक्षम जा फुरना ही आया है, पाई लेना जी विशेश्ता की है, के उना दे हिर्दे चिक्कदे कोई फुरना फुर्दा ही नहीं, के मैं सेवा कर रहा जा नहीं कर रहा, ब सापना आप गुरु चरना चरपन कीता होया है बाबा बुड़ा साप जी दे मान चे सुबावक्स जी मैं सूक्षम जी विचार हुन दी ओ आ गई के सेवा ता साथ गुरा दी मेरे कोड़ों भी साथ गुरु जी लें दे ने और मैं गुरु साप जी दी आगया दे अनुसारी होके चल दा पर साथ गुरु जी पाई लेना जी उत्ते वशेश करके करपा लूहाना अंतर जामी शिरी गुर जानी जानी जान साथ गुरु जो अंतर जामी ने सब दे देला दिया जान देने पात्षा ने उसे वकत बाबा बुटा साफ जी दे मान दी जान लई तिसके परकन की बिद ठानी साथ गुरू जी ने सेवक दे हिर दे चोई फुर्ना समाब्त करन दी बिदी ठानी दसना सी पाई लेना जी के में सारें चुब शेश हान ए दर्सान वास ते साथ गुरू जी ने लिला वरताई उती निसा इत ए द्वैपासा आता समय साथ गुरू जी बिराजे होए ते ए दोवें पाथ शादे कोड़ हान एक पाई लेना जी दूझे ब्रह्म ग्यानी बाबा बुड़ा साब जी हाना पूल ले बचन तभी सुखरा सा भुशा दे ताते साथ गुरू सचेपात शाजी माराजी बोले कैण लगे बुडे वहर निकस कैदेख माराजी कैण लगे पाई बुड़ा जी वेखो बार जाके निगा मारके तारे वेखो असमान वेखो कितक जामनी है अब सेख रात किन्नीक बाकी रिंदी है बाहर जाके त्यान मार के विखो के रात किन्नीक बाकी है येती रही बतावो सो सुवेरे अमर्त बेडा हो गया, शनान दा समा हो गया, के नहीं हो यह सात गुरू जी ने बाबा बुड़ा साप जी नुए बचन कहे, बाबा बुड़ा देख बताई, बाबा बुड़ा साप जी बार गये, अकाश में चुना समया चे तारया नुँ बेख की अंदा आजा के केड़े पास से किन्ना कुसमा रादा बीट गया किन्नी रात बाकी है तो एदांदाजे लगदे कड़ियां बगएरा नहीं सन हुंदिया आज़ बांगू बाबा बुड़ा साफ जी ने बार जाके अकाश विच निगा मार के विख्या अर्द निसा अब है गतदाई आग के अंदर साथ गुरानों दस्या माराज जी अदी रात बीती है यानि की दोग पैर रात बीती है ते अदी रात हाले बाकी है गुरू के ओ एतिया बनाई माराज जी केंदे बुड़ा जी सानु जापदा भी इनी नहीं होई सानु जापदा जिमें अमर्तवेडा हो गया होई एक जाम जाम नी आही सानु जापदा भी पैर की रात बाकी रहेगी होनिया तेन पैर रात बीत गई है बली परकार भी लोक बहोरी जाओ चंगी तरा वेख के आओ, अकाश बिच चंगी तरा तारयां दी सेध वेखो, देओ बताए खोए मत पोरी ते जाके त्यान नल वेखो, गो नल वेखो भी हो गया, अमरत वेडा सानू लगदा हो गया तुसी कहें दे वद्धी रात बीतिया, ते आननल वेख के आओ, ताँ जो ए परमदूर हो जावे साथ बुड़े पिकनी की पांती, साथ बुरांदा बचन सोनके बाबा जी फेर गए बार, ते आननल गो नल बाबा बुड़ा साब जी ने तक्या तयो प्रभू जी आदी राती, अंदर आके कैन लगे माराज जी नहीं अदी राती बीतिया, जिमें मैं पहला वेख के आया हाँ जाम नहीं मैं देखी नी के, जाराज पैर रात ने दो पैर रात हाले बाकी है सुन बोले प्रिया सिखन जी के, आपने सिखन दे प्यारे साथ गुरू जी ने जदो बाबा बुड़ा साब जा दो बारा ये बचन सुनेया, सुनके गरीबन वाज साहब जी बोले एक जाम जाम नी होई, नहीं बुड़ा जी तुआ नूप लेखा लगा जापदा है, एक पैर रात बाकी जापदी है दैने पिकी पली बिद सोई, बाबा जी तुसी बुड़ा जी वेख के नहीं आए, तुसी चंगी तरह पर्ख के नहीं आए बोहरो बुड़े देख आकाशा, बाबा बुड़ा जी नूप फिर वेखो जाके आकाश बलते आनार, अर्द रात्र अब हैं सुकरासा बाबा जी कैन लगे माराज मैनू पूरी तसलिया भी अद्धी रात ही बीती है, अद्धी रात हाले बाब की है तीन बारियों बचन हटाए, लेता तीजी वार जदो वेख के फिर माराज जी दा बचन हटादता मोडदता, शिरी गुर को आशे ने पाए साथ गुरां दे अंदर दी खेड बाबा बुटा साब जी नूनी पता लगा भी साथ गुरू जी क्यों कह रहे ने बार बार लेने सु बूली गत दाई जदो बाबा बुटा जी तेन बारी वेख के आगए, फिर माराज जी ने पाई लेना जी नू आखे आ तो अब लोक वहर अब जाई पादशा कहें दे पाई लेना जी तुसी जाओ, चंगी तरह वेख के तुसी पड़ताल करके आओ ये तीन से देओ बताई देखो किन्नी को रात बीती है, ते किन्नी को रात बाकी रहीं भी है निक से उतूरन देर न लाई पाई लेना जी चाट निकले बार जाके कमरे चुबे खेया उड़कन को भी लोक कैबानी अताश बेच तारे बेखे ते तारे अदी लोवेक के आए अर्द निसा अब शिरी गुन खानी पाई लेना जी ने भी ओही बचना के दसे हमाराज जी अदी रात बीती है ते अदी रात हाले बाकी है गुर बो ले दे को तुम नीके हमाराज जी केंदे पुर्खा तेनू भी पुलेखा लगया बाबे बुडे बांगो चंगीत राते आनल गोनल वेक के आओ बार जाम जामनी है अबनी के अनू लगदा भी पैर कर आती बाकी रहगी होनी है तोहरा लेहना रिदे बिचार ही है आदी रात पाई लेहना जी अपने मानच विचार कर दे भी जे बार तार्यानू वेक्षिये उनू वेक के ताए ही जाब देवी रात अदी बीती है रात अदी है ये अदी रात हाले बाकी रहिंदी है तदप गुरू सुहाव जो सोने जाने उजात तदप गुरू जी केड़ी रमच की कह रहेने उनी समझा रही क्यों कह रेने बार बार उँ समझ वेच नहीं हो दी जो पई यो मन गुन के बेन यलाए इस तरह अपने मानच सोच के बिचार के पाई लेना जी बोले प्रभ ममनेन हुते अलसाए कैन लगे माराज जी भी नीद वेच गया उठके अखा वेच नीद है पूल के ओ मैं आदी राती मैंनु नी पता लगा भार ते मैं शैद पुले खेनड के बेख्थां के अदी रात बीती है जाम एक कई अब सुध जाती माराज जिननी तुसे कें देओ उननी रात बाकी है जितनी निसा बिताई राउर जिननी बतीत करा दिती है उननी बीत गई है माराज जिननी रखी है बाकी उननी रही दी है वास माराज मैं ता ये जानना विजाब दा मैंनु पुले शेख दा करताब भी ये है कदे गुरु वेच कमी ना कड़े अखोसात ना सिख गुरु अकेही अरदास करे माराज मेरी पुल है मेरा गुना है मेरी खामी मेरे को ने इक पुल होई मैं ये पराद दी है माराज तो सीता बक्षांदो गरीबन वाजे ये सिख दी क्योंकि पाद्शा ने दे द्वारा दसना है कि सिख दा जीवन के हो जा हो भी पाई लेना जी कहें दे माराज जिन्नी रात तो साने बतीत कराई है बिती है जिन्नी रखी या और नी रेंदी है जितनी बिती न मैं लखत बाउर माराज जी मैंनु निये देबारे बोध हो सकेया पता लग सकेया अब जितनी राखी सो रही जिननी आब दिने रात रखी उननी रेंदी है सर्बकाल को करता तो ही माराज जी सर्बकाल दे करता तुसि यो इस समा तो अड़ बनाया होया है ये पूद काल, वर्तमान काल, पवेखकाल, ये जिन्ना भी काल है महराज समा, ये तो अड़ा बनाया हुया, तो अड़ा सिर्जया हुया है, पई अवगिया छिमा करीजे, बाब कर दियो महराज, मेरे कुडों गलती हो गई, मैं कै बैठा आके अती रात बीती, महराज जिन्न तुसां बतीत कराई उन्नी बीती, जिन्नी रखी ये उन्नी रहिंदी है, खेमा कर दियो महराज, मेरे कुडों पोल हो गई, मैं आप जिदा बचन काटके अगों बोल बैठा भी नहीं अती रात बीती है, खेमा कर दियो महराज, मेरे कुडों पोल होई है, ओगन हार सदा ब माराज तो आटे सामने आके मैं बोल बैठा भी अदी रात भीती माराज मैंनु इपुलेखा लगा मैं इचंगी तरह नहीं वेख सके आ सुनके साथ गुरु जी बड़े परसान होए बड़े खोश होए सिखी योई चाहिए सेखन योई चाहिए गुरु अगे पमे सब कुछ जानदा भी होवे ना गुरु अगे आके ही आखे पादशा मैं कुछ नहीं जानदा मैं अग्याननी हां हम अग्याननी हां माराज असी ज्यान हीने हां हम अग्यान अलप मत थोरी तुम्हे अपन बिर्द रखावो माराज असी अग्याननी हां सेखने फिर भी योई बेंती करनी है लक्यो सरबती सर्वत्मदास जन्याया है। देखे है, जन्ने ताऊ लाए ने, जन्निया कसवटिंगा लाए याने, उन्हा सारे ताऊं थे कसवटिंगा थे, पाई लाए ने, घरे उत्रे हाना। बारें बन्नी पयो सुरूरा, बारा बन्नी दा शुद सोना हो गए हाना, पर्खियो सेवक सबई पांती, आपने सेवक नू सर्ब पर कारनर साथ गुरू जी ने पर्ख लेया, हर जगा ते पर्ख के वेख लेया, ताओ कस्वटिया लाके पर्ख के वेख लेया, वेख लेया भ ये पूरे नू सेम दे सेम दे पूरन हो गए हाना, उचत खजाने पावन देखा, पादशा ने बेख्या ऐसे पूरन हो गए ने, खरे हो गए ने, होने ना नू आपने खजाने बित पा लई है, क्योंकि जदो पादशा पर्ख दे है ते खरेया नू खजाने जपा लें दे है और जेड़े खोटे ने उन्हानु सोटके बाहर सोट दिन्दे त्याग दिन्दे विजाओ जमदे मरदे रहो पादशा बेखिया ए खरे ने होने नानु आपने खजानने बिच पोते च पाल लिए करी किरपा पर सीध भी शेखा पादशा ने अज संकल्प कीता के राज जोग दा ए तख्त जो निरंकार कोड़ो सानू प्रापतो यह ए तख्त आज तो बाद पाई लेना जिनु दे देई है सत्स्रिया काले विदी माराज जिदे मान वे चाहिए पल्टों बेक पले उर्ठानी मान के ठान ले अभी होना अपना बारला पेक पल्ट लवांदर जो तो ही रहनी है जो तो हा जुगत साय सहकाया फेर पलटी है चुले सो छात नरंजनी मल तख्त बैठा गुर हट्टी है पाई लेना जी बारे गुरु अंगत साब जी बारे पाई सत्य ते बल्वांदर ले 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 लेने दी पर आई है नान का दो ही खट्टी है माराज गुर नानक साब ने मान चे संकल्ब कीता है के मैं होना अपना बारला पेख बदला सुख सागर पूरन अबिनाशी सुखांदे सागर जो पूरन अबनाशी हाना जो काटत सेवक जम फासी सवया रूप ना रेक ना रंग ना राग ना रोग ना सोग अकाल सदाए जो नरंकार अकाल पुर्ख प्रमेशर जैसदा कोई रूप नहीं है जैसदी कोई रेखा नहीं जैसदा कोई रंग नहीं जो राग दोख तो रहत है, रोग तों, सोग तों सदा इयकाल सदा उन्वाड़ा है पूर्न शिर परमेशर, जो पुरषोतम पार नहीं कैपाए जो पूर्न पार परमेशर, पुरषोतम कई उत्तम पुर्ष है, जे सदा कोई भी पार नहीं पा सकता पात ना जात ना मात ना तात ना प्रात ना बेदे अनन्त अलाएं जिस अकाल पुरुख दी ना कोई पात पंगत है ना कोई जात है जिस दा ना कोई माँ है ना कोई प्यो है ना कोई प्राह है वेदा विच जिस अकाल पुर्क पर मेशर नो अनंत कहके संबोधन कीता है सुकरतार तरह अवतार तरह पैनान के रूप सोहाए कभी कभी राज पाई संतोक संग जी कह दे ओस करतार ने इस मात लोक दी तर्थीते गुर्नान का रूप होके जगदे जीवन वापने दर्शन दिते हाँ उस करतार ने जिस दा कुई रूप रंग, चेन, वर्न, जात, पात नहीं है उस ने गुर्नान का रूप होके अवतार तर्थीते तार्न कीता है जैसा काल पुरुखन जड जंगम चेतन जिनने जीबने रचे हाना नर नारिन के जैहें चिन बनाए जैसा नर नारियां दे सारे चिन बनाए भी यह नर है नारिया उदे वखो वखरे चिन बनाए जोतिस रूपए अनूपम रूप है जोती रूप होके सारे अमिच अनूपम जैसिती कोई उपमै नहीं कही जा सकती पूपन पूप जो रावन राए जो आजे अंदा राजा है राजे भी जिसा काल पुरुखनू राजा कह के समूद न कर दे हा न आद अनाद अगाद अबाद जो सारें दा आद है जो अनाद भी है अगाद गाया नहीं जान बाड़ा अरादत साद सदा चेत लाए जिस परमेशर नू सदा ही अराद देहा न सो गुर नानक ठान लई मान अगाद आव सरीर छड़ के मैं गुरु अंगाद देवे सरीर विद जाके समाजा ओस गुर नानक साब जी ने मान चे ठान लई के हुण मैं गुरु अंगाद रूप हो जावा शिरी प्रमात्मा जो सारे यां विच व्यापक है और सब नू बनान वाला सिर्जन वाला है खापक है पावताप मेटाए सारे संसार नू लह करन वाला भी है संसार दे जीवान दे तिन्ने ताप निवारने वाला है पापक लाप नसे जापते जाप कीते हैं सारे पाप नसे जांदे है जदो रसना तो कहिए वाह गुरू ताँ वाह गुरू कहें दे हैं सारे पाप नस तो जांदे हान आप ही आपे अम आप रहाए आप ही आप हान जनानू मापया नहीं जा सकदा जो सारे जगत दा कार्ण हान और पखाण दा निवार्ण करन वाले हान दासे उदारन जांबेर दाए इना दा बिर्द ये है के संसार बेच आपने या दासां दा उदार करने, आपने या सेव का उदार करने ये इना दा बिर्द है ओ गुर नानक जी ठटी, ओ गुर नानक साफ जी ऐसे दिन दे आल सत गुरू जी उना ने आपने मान च यो ठटी है लेहने तान बीच बेराजों जाए, अपने सेवक अनेन सेवक पाई लेहना जी दे तान बिच जाके बेराज मान हो जामा, ओ गुर्णानक साफ जी ने आपड़े मान चे ठटी है, दोहरा, करशनान एरावती, गमने उठ पुन सारे, थोड़ा जा समा बीते है, पात्षा उठे क्योंकि राद नहीं वेला से, एरावती कें दे नरावी, दर्याव अगदा करतार पुरसाब दे नेडें, पात्षा ने रावी ते जाके शनान कीता है, पैबसठ करते है, वान चे सेवाहित लेना चले ओ, जाको चरन अदार. लेना जी दा रोज दा नेम से, जदों साथ गुरा नेश नान नों जाना पाई,लेना जी नाल जन दे. आज भी पाई लेना जी सेवक बन के नाल चले हन जना दे मानवेच गुर नानक साब दे चरना दा अधार है चोपई जाए तीर पर बस्तर उतारे आनगुरू नानक साब जी ने अपने बस्तर ते अगे हन रावी दर्या दे कंडे पे चिरी गुर प्रवशे नीर मजारे पर शनान करन वास ते साथ गुरू जी ने रावी दे निर्मल जाल च परवेश कीता है पर शनान मद ठांडे रहे पाई शनान करके गले तक पानी वेच काफी समय तक खलोते रहें दे सी रावी च तो महराज गरीबन वास जी शनान करन वास ते परवेश कीता ते जलवेच खलो गए जिन बहुदासन के दुक दहे ऐसे दिन दे आल जिन अपने बहुत सारे अदासां सेवकां दे दुख दूर कीते हाना दै्चिन लेने कीन शनाना पाई लेना जी ने भी शनान कीता, बैटि उतट पर लाई ते आना, पाई लेना जी शनान करके किनारे ते आके बैज अंदे सी रोजधा नेम सी, जदो सात्गुराने दर्या चो बार आवना, पाई लेना जीने बस्तर देने माराज जीने पैन के नकर चोना, आज कहें दे साथ गुरु जी शनान करन प्रवेश करके दर्या वेच पाई लेना जी शनान करके कंडे ते आके चौंकडा लाके अपने त्यांदी मुद्राच बैठ गए दस्वें द्वारे स्वास टिकायो कहें दे सुर्थ दसम द्वार वेच जा टेकी पाई लेना जी जदो बैठेना पड़मासन लगा है ते दसम द्वार वेच जा के सुर्थ टेक गई प्रेम निमगन त्यान रसे आयो प्रेम चेहो जे निमगन होए के उस त्यान वेच रसोन लगा जो सरूप शिरी नानक सुंदर तान गुरू नानक साफ जी जडा सोना ते सुंदर सब रूप है पाई लेना जी ने ओस रूप आपने हिर्दे विच तार्न कीता होया गुर नानक साफ जी जडा सुंदर सब रूप है ना उस सोने जे सवरूपनों पाई लेना जी ने आपने हिर्दे बिच तार्न कीता उस सरूप दे रास बिच मगनों के समाधी इस्थत होके बैठे रहे पयो बिदे दे सुधनाई आप दे तो बदे हो गए आपने सरीर दी कोई सोध बोद पाई लेना जी नो नहीं रही अंदर गुर्णानक सावदी मूर्त वेची त्यान जोड़ गया सोके अमोल पायो उर्माई और आपने हिर्दे च अमोल के सोख प्रावत कीता निस्चल बैठे हो त्यान निमगना और निस्चल होके त्यान वेच निमगन होके बैठे रहे गुर्णानक सावदे सोने रूप दी लेव लगई होई बास गुर्णानक सावदा इत्यान हिर्दे वेच बनया होया शिरिगुर बंदे प्रेम की डोरी बार पाई लैना जी बैठे ते रावीद रहादे वेच गुर्णानक सावदी महराज जी खडे हा पाई लेना जी ने हो जी प्रेम दी खेच कीती गुरु साब दी मूरते रदेच मसाई के गुर्नार्क साब सची पात्षा जी राभी दर्यादे जाल बेच टेक नहीं सके प्रेम दी डोर बेच खेचे होए निज तप कर्न दीन तब छोरी आपनी तपसे आमाराज जीने बेच छाड़ देती ताट पर आए दास को हेरा और पार आके दर्यादे कंडे ते आपने सेवक बल वेखेया पाई लेना जीनू बैठेया वेखेया ये सुद ने तन कीतिस बेरा पाई लेना जीनू आपने सरीर दी कोई सुद नहीं समादी इस्थित बैठे होए खालसा जी समादी ओदों लगदी है जदों मान ना रहे जदों तक मान है ओदों तक समादी नहीं लग सकती समादी दी अवस्था यू है जित्थे मान बल लाय हो पाई लेना जी अंदर मान नहीं केवल गुर मूरत है, उस गुर मूरत वे चीते आन जुड़ गया है, आपने सेवक नू समाधी इस्थत बैठेया वेखेया है, वेर रूप ने पिके अनूपा। अन्तर त्यान रूप अनूपा। पाई लेना जी ने अपने त्यान वेच तारया हुया सी, लेने तेछ पाई लिये सो। माराज जी ने अपना सरूप पाई लेना जी दिगा, वो सतने आन वेच चुपा लेया। तब साप्रम होए खुले भी लोचना। एकदम तरबक के जमें सभरम कहें देने तरबक के, जमें कोई बहुत जादा काटा पया होवे, यहों तरबक के पैपीत होके नेतर खोले। देखे आगे सोच भी मोचन। नेतर खोले ते बार सोचां दा चिंतावां दा नाश करन बाले। दीन दे आल साथ गुरू बेदियां दी कोल दे सरमोर। कान गुरू नानक साब जी खडे हाना। आत बंद के कीन प्रणामा। पाई लेना जीने आत्व बनने ते महराजी दे चरना ते सीस चुका आके परणाम कीती। ले निज संग चले सुकतामा। महराजी कें दे चलो पुर्खा चलिये नगरवल। बस्तर तार्न कीते ते पाई लेना जीनों नाल लेके नगरवल आए। तर्म साल में आन विराजे तर्म शाला बे चान विराजे सिरी आसाजी दी वार दे कीरतन दी समापती होई। ऐसे सात्गुरु जो अपने आज सिखानों सारी सोख देन बाले ने सर्म सुखान दे उलेने गुर्नान कसाब सचे पाध्शा। लेने कू बिठाई तें काला। को निक्ट हतारा। सोख सहब जादे नू भी बुलाया। आई तबे तर्म साल मजारा। सारी संगत सारे सेख सहब जादे यां समेथ तर्म शाला बे चाये। लेने को करुणा युतहेरा। पाई लेना जी बल माराज जीने अपने करणा परे रसीले नेतरानल बेखेया। ले पांच पैसे एक ना ले रिया। पांच पैसे ते एक शिरीफल नारियल माराज गुरु नानक पातशा ने लेया। फाव गुरु अंग देव जो हो गएने तान गुरु अंगद साब जी दिगा तेन पर करमा कीतिगा। पर कर्मा करके पांच पैसे ते शिरीफल गुरु अंग देव साब दे चरना ते रखके। हाथ जोड के सीस निवायो, हाथ जोड के गुर्नानक साब सची पात्षा, पूरे विशम नुँ जेत लेण वारे गुर्नानक साब, आज जे चोके ने ता गुरु अंगा देव साब दे चरना ते सीस टेकिया है, लेणा पिक डरे हो बिसमायो, बेख के गुरु अंगा देव साब एकदम डर गए, पैर अपने चरन संकोच लेवी आ की, दिन दुनिया दे मालक जगत स्वामी एक ही कर रहे हाना, उर भी चार भी परीत माहना, एकदम मानच वपरीत पावाया की आया ता सदे ने, टैंचिन एबिद बचिन बखाना, ले कैन लगे, तुम करतार सरब सिरताजा, लगे हे गुरु बाबाजी, तुसी जगत दे करतार, सारे संसार दे सरताज मालक स्वामी हो, परम परमेश्वर शिरी महाराज हो, जिस तन को तुम ने सिर नियायो, जिस सरीर नो तुसी आपना सीस दबाया, उचित बड़े दुख मैं ल एहो जै सरीर नो दुही होना चाहिदा, एहो जै सरीर नो नस हो जाना चाहिदा, जिस तुसी सीस चुका आरे यो, जदो गुरु अंगत साब ने पावना बास हो के बचन कहे, दोहरा, सोन शीरी गुर तब के ओ, कृपार सीले नेन, जदो गुरु अंगत साब ने के आना, त साब जी गुरु अंगर साब नु कैन लगे पुर्खा बस तूशन करो बहुर न बोलेओ बैन माराजी ने आख्या पुर्खा चोप रहो हुण ना कोई बोल बोलेओ क्योंकि हुण जो कहोगे जो सोचोगे वो हो जाएगा तो अड़े हिरदे बेच असी आंट के हाँ ए बचन बोल ना बोलो जो पई जो उचरो सो हो ऐसा ची जो कहोगे वो साचो जावेगा पुन असकरो ना गिरा उबाची पुन बोड के ऐसा बोल ऐसी गिरा नहीं बोल नी आएस मन्नो असमत मेरो अड़ा ए मत है के तुस्सी साढ़ी आग गया मन्नो पास अब कोगुर होई जग चे अंगद नाम आजते होई पहला नाम तो अड़ा पाई लेना सी आजतों बाद तो अड़ा नाम गुरू अंगद देव हो गया संसार बिच परविट हो गया अंगद देव ता होया क्योंकि मैं अपन अंगा तो तो अनु अंगद बनाया है मेरे अंग लाग के तुसी अंगद देव होई हो परमेशर दा सच्चा नाम ए सेवर्न संसार बिच परगटावो परगट करो यह ते सिखी रीत चलावो, यह सिखी दी मर्यादा चलावो, सिखी दी रीत टोरो, असके प्रबद्वे रूप सोहायो, कह देता कह के गुर्णानक साब ते गुरु अंगत साब दो रूप भार ले, सरीर वक्खरे वक्खरे देश रहे ने, जानशीरी गंग तरंगे उठायो, गंगा दे पानी चु कोई तरंग उच्चे उपर उठ दी ते तरंग ते गंग पानी वक्खरे देश देने, पर होंदे ता एकी ने ना, पेद ता कोई ने, कह दे दा सरीरी दो देश रहे ने, नीके दिपेओ परकाश विसाला, यह दा परकाश गुरु बाबाजी दे पास है, ओही परकाश गुरु अंगद साब दे हेर दे जो परकाश यह है, जो मशाल ते जगे मसाला, जैने एक मशाल तो दूजी मशाल जाग जे ते पहली दा लो थोड़ी काट जान दी ते दूजी दी हो से ताण वद काट ने, कोजी हो जान दियाने ना, कहां दे जैने, जैन में उल्टी गंग वहाई लोक हरान सान उल्टी गंगा वह पई पाई सत्ते ते बलवान ने भी लिख्या उल्टी गंग वहाई दो निया कहें दी आ की हो गया चेले गुरुआनू मत्था टेक दे सान पर आ जो गुरु ने चेले नू नमसकार कीती है ता उल्टी गंगा वै तुरी पाड़ान। पहाड़ा तो थले मदानी अलाके नू गंगा अउंदी सुनी सी पर मैदान विच्चों पहाड़नू जा चड़े गंगा ये पहली बार वेखे आए चेले गुरुआनू नमसकारां कर दे वेखे सान। पहली बार वेखे आए के गुरु ने अपने चेले नू सीच चुका के नमसकार कीती होगे। हां जी सिख को कर गुर दी गुरे आई के अपने सिख नू गुरे आई दे दिती होगे इस परतार तें तक्त बिठायो इता जे राज जोगे दा तखत गुरे नानक साब दे पास है ना ओ राज जोगे दा तखत गुरु अंगत साब दू दता है बोरू सवसू बचन अलायो तेन सारी संगत नो भोकम करके बचन अलाया पात्षा कैन लगे जेडे मेरे अनुसारी हन गुर्णानक साब कहें दे ए सिखो जेडे तुसी मेरी आगया मननवाले हो नमो करे पदपर सिर्तारी आओ उठो ते वारी वारी गुरु अंगर साब नो मेरा रूप जान के सीश चुका के नमस्कार करो हां जी मम सरूप को जैसे जाने ये मेरे तुसी मेरा सरूप जान दे हो तिसी परकार इसे मन माने गुरु अंगर साब नो मेरा रूप जान के नमस्कार करनी है इना वेच्चर मेरेच कोई पेद नहीं एना वेच्चुर मेरेच पेदना रंच पच्छाननों, रंच कपार भी पेद नहीं जानना सुनर जाए सत गुर की तबई सत गुरु जी दी आग्या सुनी जिमें पटाने स्वैन्याच लेहाना जोत रूप हर आप गुरु नानक कहायो जो तत गुरु नानक साब पेच्च है तत गुरु नानक साब पेच्चा है कोई पेद नहीं जानना, माराज जी दी आग्या जदो सब ने सुने, बुड़े ते आदिक सिख सब ही, ब्राम ग्यानी तान बाबा बुड़ा सब जी सब तो पहल वगे उठे, गुर्याई दा तेलक ब्राम ग्यानी बाबा बुड़ा सब जी ने दता, बाबा जी ने नमसकार कीती फिछे सारे सिख परनाम करन लगे रुख बिलोक का दोक निकंदन साथ कुरादा हुकम सी महराज जी दा रुख वेख के सब ने आगया पाली उठतत कालीन सब इबंदन अतकाल सारे ने उठके सिखाने बंदना कीती जोगल आतम जो उठे ना कोई पर्माराज जी दे दुनों सहब जा दे नहीं उठे बैटे रहे मान परसोई ओ आपने मान के बैठे रहे भी असी गुर नानक दे पुत रहा शीरी गुर तिन को गिरा अलाई साथ गुरु जी बोले बाबा शीरी चांद लखमी दास जी दू कैन लगे कैन लगे सहब जा दियो तुसी भी उठो ते उठके बंदना करो गुरु अंगद साब नो कैत पई दास ते हारा अपको जवाब देता कैन लगे जी तो अड़ा दास है हम सुत उर्द पादिय अधिकारा कैसे बने बंदना करनी हम ते करी न जाए अकरनी आड़े कोडो निये ना कीते जानवाला कामकार होना कै अपने सदन सिधारे कै के दोनों सहब जादे उठके मेलानू चले गए पित कर तब कुछ रिदे न तारे साथ कुराँ दी खेड़नू नहीं हिर्देच जान सके मैं मालक कै क्यों न मानियों साथ कुराँ दी मैं मालक के माराज जीदा कैना नी मन्या क्योंकि पिता रूप करके ही वेख रहे ने सारी जेंदगी क्योंकि पूर्वले जनमा चे ताप कीता सी ताप करके मंगी ये मंगी सी वी गुर्णानक साथ जी सानू पिता रूप चे दर्शन देव अकाल पुर्ख जी ते ओन पुत्तर बढ़ की रहना सी ना ते पुत्तर ते पिता दा रिस्ता ते दास ते स्वामी दा रिस्ता जमीन असमान दांतरा हां जी तैंचे न शीरिगुर काचन बखाने ओं साथ गुरू जी ओस बेले कोज नहीं बोले बैट कई अंग द संग बचना गुरू अंगा देव साप जी नो महराज जी कैन लगे पर उपकार जी ने मन रचना ऐसे साथ गुरू जी जिनादा मन हमेशा पर उपकार करदा ते पर उपकार ही चित बदा है अब तुम जगत उदारन कारन मूल मंत्र शुब करो सुधारन महराज जी क्यूंकि जब जी ने एक जगा थे नहीं उचारी बको वक्रियां थावां ते पाउड़िंगा वचारन कीतिंगा गुरु अंगत देव साब जी दी डूटी लाई गुरु नानक साब जीने जदों गुर्ता गदी ते बैठे के तुसी साधी इस बानी नू एकतर करोए दी तर्तीब बनाओ साधी बानी जो अकाल पुर्ख दे तुर्त दरगा तो आई है उना नू गुना दी खान करके विखो और जित्थे जित्थे भी शब्द ने साधी बानी दे उना नू कठे करो और कठे करके सान नू सुनों दे चले जाओ बंद मिर्जाद करू उपकारा हम ते जो जन में पस्चाता तिन सब को हुवे गत दाता तिन बानी जदों तुसी दे तर्तीव बना दे होगे सारी आप उड़िंगे जब जी साथ दी तर्तीव बना दे होगे महराची कहेंदे साथे तो बाद शरीर ते आगणतों जेडे जीव संसार बिच जन मनगे जेडा इस बानी नू पड़ेगा ए बानी उना नू मुक्ती देवेगी ए बानी उना दी कल्यान करेगी जो जहाज चड सागर तरही जेवें केसे जहाज ते चड के संसार समुंदर नू तरीद है त्यों ते पड संसार उदर ही इससे तरा जेडे इस बानी नू पड़न गे उएस पावसागर तो पार उतर न गे सुन शिरी अंगद बंदन ठानी गुरु बापा जी दे बतन सुन के गुरु अंगद साव दे परणाम कीती नमसकार कीती बीन बीन नी के गुरबानी और गुरबानी यथे जथे भी सी ओ गुरु अंगद साव ने सारिगा पावड़िगा जप जी साव दिया पहला बूल मंतर लिखेया फिर अगे जप जी साव दिया सारी पोड़िया नों कतर कीता आन सुनावन कीन सुहानी सारी बानी नों कठेया करके ओ बानी आके जप जी साव दी गुर्णानत साव नों सुनाई तब जप नाम तरे ओ गुन खानी गुर्णादी खान गुर्णानक साव जी ने सबानी दा नाम रखेया जाप बानी, आपा सतकार नल जाप जी साहिब कहा दिनने हैं, गुर्बानी दा नाम है जाप, जाप निसान एदना भी नाम होंदा है, माराज गुरु अंगद साव ने जड़ा खीरला सलोक मां पुर्ष दस देओ गुरु नानक साव जी सचे पात्षा नल एक में कहोन तो बाद गुरु अंगद साव ने हुचा, ए सलोक पवण गुरु पानी पेता, ए दो वेरी आओंदा गुरु गरंद साव, एक वेरी जप ज होंदा उत्थे पवर नाम होंदा है, एस से तरह इत्थे जिन्नी नाम ते आया, गए मसकत का आल होंदा है, उत्थे होर शब्द होर केती छुटी नाल, ए दा थोड़े थोड़े फरक दे नाल, दिवस दे थांते देनस है, ए फरक है सलोक का मिजः जी, शीर मुकते में माप पाकी, साथगुरू जी ने एस पावन बाणी, सिरी जपजी साब दी मेंमा, अपने मुख्रों चार्ण कीती, सुणोखाल साजी, जपजी साब दी मेंमा, जो नर होवे सिख्खी अब लाकी, जड़ा नर, सिख्खी दी अब लाखा रखदा भी मैंनू सिख्खी दा दान मिले, जड़ा भी नर, कोई भी प्राणी मत्र, जड़ा चौदा भी मैंनू सिख्खी दा दान प्राप्त होवे, दिस मैं उठे से करे शनाना, वो पैर रात रहें दे आं, अमर्त बेले उठे, उ अर्थ विचार करे उर्माई और पाठ कर देया नाल नाल अर्थां दी विचार करे मुक्त हो एसो संसे नाई तो सिखी दा दान प्रापत ओवेगा ओ मुक्त ओवेगा एदेच किसी प्रकार दा संसा ते संदे नहीं जब जी सेवन प्रीत सो जाही जब जी साब दा पाठ प्रेम सहत करनगे मम समीप प्रापतो ओएताई गुरु नानक साब जी कहें दे जब जी साब नल प्रेम करनवाले मेरे निकट मेरे कोल ओणगे उननानु मेरी समीप ता प्रापतो ओवेगे जब जी साव दा पाठ करन बेले हो जाने हां करो असी गुर्णानक साव जी दे पास बैठे हैं उना दी बाणी उना दा सब रूप है सत स्रिया कालिब पर साड़ा ता जब जी साव दा पाठ शनान पान कर दे निकल जन्दा है भी छेती छेती सुमापती हो बे आसन ते बैख के प्रेम सहत बाणी पड़ो यो समझ के भी गुरु साव जी दे समीब बैठे है महराज जी कहें दे जड़े पड़नगे ना प्रेम सहत उन्त नू मेरे को लोणगे उना नू मेरी समीब ता प्राप्त होवेगी तरी कामना पड़ हैं एक मन महराज कोई कामना तार केक मन होके जब जी साव दा पाठ तर नंगे मोई संपूरन तैंकी तत चिन कामना दी पूर्ती तत चिन होवेगी जंतर मंतर पुन तंतर माना जोनिगाच जंतर मंतर तंतर बहुत प्रकार दे हाना उत जी प्रेत देंत बलवाना पूतने प्रेतने दैंत जक्षादक बलवान हाना, ने समीपने आवे कोई, जेड़ा गुर सेख त्यार बर त्यार होके जब जी साबदा पाठ करदा, ओ देते ना कोई तंतर, ना कोई मंतर, ना कोई काला जदू, इलम, पूत प्रेत, कुछ भी उना नू नहीं भी आपदा, जेड़े स्री जब जी साबदी पाणी नल जुड़े होए ने, पठन प्रीत नित नार जे होई, जेड़े नार प्रेम सायत निता प्रती नित नेम नल एस बाणी नू पढ़ देहाना, आनुक दे जीव जिन पाई, जनानू मनुख़्ी दे प्रापत होई उना दी दे सफल ह जो जन दी है, कellे जीड़े मनुख़् बने ने, जनानू मान भी शरीर प्रापत होआ है, दे मनुख़्ी जाम्मा प्रापत करके जीड़े जब योग मंत्र गुर केरा, योग मंत्र है जब जी साहिब, कि ते उतनित सोख देत कनेहा, ते दो आ जहाना चे कनेरा सोख देन बाला है, ओए सिख जप कंठ न कीना, जे ना ओवे सिख ते जब जी साहब योनू कंठ ना होवे, ओवे सिख ते जब जी साहब नू कंठ ना होवे, ना ओ तरीक बेक तर लीनो, तो केवल पेखी सिख हो सकदा, गुर्नान कदा सिख नी हो सकदा, जे ना मलुकी सरीर है, सिखा दे करे जमके जब जी साहब नी कंठ कीता, कहें दे पाईयो ना ओ तरीक सिखा, कला ना दाई सिखा से खाया नहीं हो, हान जी इसते और न को बिद ऊची, एस जब जी साव तो ची बिदी कोई नहीं, जब सेवन एक मन वे सूची, जड़े से जब जी साव नू सेव देवना दे मन पवित्तर हो जान्दे हाना, काम तेन, चिंता मन सुरतर, कैंदे काम तेन गऊ है, कैंदे जडे क कुल जो मंगी ये मिलदा है, चंता मनी जो चित भी ये पूरा हुंदा है, कल्प ब्रेच जेडा फाल मंगी हो दे कुलू मिलदा है, ए जड़िया चीज जाहाना, करने सके आध तिल समसर, जैंदे जप जी साब दी पावन बाणी दे बरापर, काम तेन चंता मनी, ते कल्प ब् बरापर एक तेल मातर भी बरापरी नहीं कर सकते। पूचे अगादे अकथ हैं, जो जप जी सुख कंदे। होई ना पुला चुकां दिखे माँ विसर ना हेंदातार विसर ना हेंदातार विसर ना हेंदातार विसर ना हेंदातार अपना ना मंदे हो अपना ना मंदे हो अपना ना मंदे हो गोण कावा देन रात गोण कावा देन रात नान कावा देन रात नान कावा देन रात वाहे गुरू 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 झाल झाल